Hello Children, आज हमारा टॉपिक है Factors and Multiples तो Factors की Definition हो गई है A factor of a number is an exact divisor of that number और Multiple क्या होता है? A number is said to be multiple of any of its factors हम एक example से इसको समझते हैं जैसे हमने example लिया 15 तो उसका हम 1 into 15 लिख सकते हैं उसी तरीके से हम उसको 3 into 5 भी लिख सकते हैं तो इसके Factors क्या हो जाएंगे? 1, 3, 5, 15 मतलब कि हर ये 1, 3, 5, 15 जो है exactly divide होते हैं 15 से वो ही उसके Factors हो सकते हैं तो therefore we can say 1, 3, 5, 15 are all factors of 15 बर multiples क्या होते हैं? 15 is a multiple of 15 जो है, multiple है किसका? 1, 3, 5, 4 15 का तो ये तो हो गए multiples ये हो गए आपके Factors 15 is a multiple of each one of the numbers 1, 3, 5 and 15 तो हम इसको फिर कंक्लूड करते हैं कि if a number x divides a number y exactly then x is called a factor of y and y is called a multiple of x और 1 जो है is a factor of every number then every number is a factor of itself हम 1 से हर नंबर को मुल्टिप्लाई कर सकते हैं और 1 से हर नंबर को डिवाइड कर सकते हैं 1 is the only number which is exactly one factor नेमली इतसेल्फ तो हम इसके एक एक एक्जाम्पल लेके एक्स्प्लें करते हैं write down all the factors of 20 20 के factors निकालना है तो हमारे factors क्या हो जाएंगे 1, 2, 4, 5, 10 and 20 जो ये numbers 20 से सभी डिवाइड होते हैं तो वो हमारे factors हो जाएंगे और इसका factors कैसे निकालना है उसका video मैंने अलग से दिया है तो आप उसको देख लीजिए फिर write the first 5 multiples of 20 तो multiples के लिए आपको 20 into 1 20 हो जाएगा 20 into 2 क्योंकि हमें बोला है कि first 5 multiples हैं तो 40 हो जाएगा इसी तरी के से 3 से multiply करेंगे तो 64 से करेंगे तो 85 से करेंगे तो 100 तो ये हमारे multiples निकल गए multiples मतलब tables लिख रहे हैं कि वो कौन कौन से number इसे exactly fully divide हो जाएगा remainder नहीं बचना चाहिए तो आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब माइ चैनल थैंक यू